Hi guys, welcome to my channel. तो आज मैं शेयर करने जा रही हूँ ये cheese toast की रेसिपी। इसे हम cheese bread pakora भी कह सकते हैं और ये क्विक बन जाती है और क्रिस्पी है और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैं हूँ Asha Nandwani. Welcome to yummy recipes of Asha Nandwani. तो इसके लिए मैंने ले लिया है ये तीन से चार ब्रेड स्लाइस और थोड़ा सा मैंने लिया है चॉप धनिया और मैंने अब लिया है ये एक बाउल मैदा है। वैसे मेजरिंग कप के हिसाब से आधा कप है और थोड़ी सी ग्रीन चिली है। ये चुटकी सोडा डालूँगी मैं इसमें और ये है चिली फ्लेक्स हैं। आप इसकी जगह रेड चिली पाउडर ले सकते हैं और नमक डालेंगे हम इसमें। और ये मैंने लिए हैं दो चीज़ क्यूब्स अमूल के। और अब हम ले लेते हैं एक बाउल, इसमें मैं डाल रही हूँ मैदा। और अगर आप चाहें तो इसमें आधा मैदा और आधा बेसन ऐड कर सकते हैं। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी धनिया और ग्रीन चिली। और इसमें मैं ये चीज़ क्यूब को ग्रेट कर लूँगी इसमें। ये मैं दो ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें एक चीज़ क्यूब और भी ऐड कर सकते हैं, अगर ज़्यादा आप चीज़ पसंद करते हैं तो। ये मैंने ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक according to taste. Chilli flakes, आप इसकी जगह रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं अगर ये अवेलेबल नहीं है। और इसमें मैं डालूँगी देखें चुटकी सोडा। सोडा हमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है, मीठा सोडा और थोड़ी सी काली मिर्च। और हम इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसे पानी से इसका बैटर बनाएंगे। थोड़ा गाढ़ा बैटर चाहिए हमें, थिक बैटर। तो मैंने ये ले लिया है आधा कप पानी। इसे हम धीरे धीरे करके मिलाएंगे। ये आधा कप पूरा लग जाएगा, ये देखें। और इसमें हम वन फोर्थ कप और ले लेते हैं अभी। देखिए वन फोर्थ कप मैंने और लिया है। इसमें लगभग थ्री फोर्थ कप पानी जाएगा मेजरिंग कप के हिसाब से। तो ये हमारा बैटर अब बिल्कुल एकदम राइट बैटर है हमारा। हमें इसी तरह का बैटर चाहिए। देखिए ये थोड़ा सा पानी बच गया है, दो से तीन चम्मच। तो अब ये हम इसे रख लेते हैं और तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है मैंने। हम इसी बैटर में ब्रेड को डिप करेंगे।
और अब मैं ये ले लेती हूँ स्लाइस। इसे मैं कट कर लूँगी ट्रायंगल्स में। आप चाहें तो इसे सेंटर से भी कट कर सकते हैं हाफ़ हाफ़, और इसके चार पीस भी कट कर सकते हैं जिस तरह आप इसे बनाना चाहें। तो मैं इसे ट्रायंगल्स में ही बनाऊँगी। तो अभी हमारा देखें तेल गरम हो गया है। तो मैं इसमें इसी बैटर में से डिप करूँगी और इसमें डाल दूँगी, जैसे हम पकोड़े बनाते हैं बैटर से बेसन के। फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, एकदम हाई नहीं रखना है। तो देखिए बन गए ना, कितने क्विक इजीली बन जाते हैं ये पकौड़े, बहुत टेस्टी लगते हैं। ये आप बच्चों को बना के खिलाएंगे जिन्हें चीज़ बहुत पसंद है, ये उनके लिए तो बहुत अच्छी रेसिपी है। थोड़ा सा चिपक जाता है, चीज़ है कढ़ाई में थोड़ा चिपकेगा तो इसलिए टेंशन नहीं लें। थोड़ा मेल्ट होगा चीज़ तो चिपकेगा ही। तो अभी हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। टिश्यू पेपर पर निकालना है क्योंकि थोड़ा सा इसमें बस ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा होता है, क्योंकि चीज़ अपना भी ऑयल छोड़ता है। तो इसे हम दो बार इसे टिश्यू पेपर पे थोड़ा टैप करके वो कर लेंगे, इसे निकाल लेंगे। मतलब एक बार आप अभी रख दीजिए और एक बार फिर से आप उसको दोबारा टिश्यू पेपर पे एक बार रख लीजिए। और अभी मैंने बाकी के भी डाल दिए हैं। इसी तरह से मैं सारे फ्राई कर लूँगी। तो ये भी मैंने फ्राई कर लिया। मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं एक, ये मैंने चार पीसीस करके काट के इसको फ्राई कर रही हूँ। छोटे अगर आप करना चाहते हैं तो इस तरह भी कर सकते हैं। और जो बाकी बैटर बच जाता है, जैसे उसमें बड़ी स्लाइस को हम डिप नहीं कर सकते हैं, तो ये हम इसमें लास्ट में इसी तरह से भी हम कर सकते हैं ताकि बैटर ख़त्म हो जाए हमारा। वैसे ये तीन से चार पर्सन के लिए सफिशिएंट है, जितना बैटर मैंने बताया है। तो ये बनकर रेडी है। देखिए हमारे छोटे पकोड़े भी और बड़े भी ब्रेड चीज़ स्लाइसेस। तो अब इसे सर्व कर लेते हैं चटनी के साथ। तो देखिए ये बनकर रेडी हो गए कितने इजीली, कितनी क्विक रेसिपी है ये और उतनी ही क्रिस्पी है। तो आप भी बनाएं, ट्राई करें और फ्रेंड्स देखें और मुझे कमेंट भी करें आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो thank you for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Till then bye bye.